दोस्तों देखिए, आज मैंने ये एक cutting की है blouse की और बहुत ही परफेक्ट cutting है। यदि आपके blouse के शोल्डर उतरते हैं, आपके blouse के आर्म होल में फुलान आता है, झोल आता है, कटोरी blouse को बड़ी छोटी करना पड़ता है, साइड से एक्स्ट्रा मार्जिन देना पड़ता है, ये सभी चीज़ों को मैंने एक तरफ रख कर बिल्कुल आसान तरीके वाली cutting बताई है। तो वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा, आपको एक एक चीज़ बारीकी से समझ में आ जाएगी। और ये जो blouse की cutting है ना, एकदम न्यू तरीका है, न्यू स्टाइल है, बहुत ही खूबसूरती के साथ cutting की गई है और एक एक मेजरमेंट आएगा आपका बिल्कुल परफेक्ट। आपका गला तो उतर ही नहीं सकता इस cutting से। cutting कर लीजिए blouse की, blouse एकदम परफेक्ट बनेगा। मैंने कई तरीके इसमें ऐसे बताए हैं जो आप पहली बार देखेंगे blouse के अंदर। और दोस्तों देखिए, इसकी जो आस्तीन है ना, इसका भी आर्म होल cutting बताया है बिल्कुल परफेक्ट। दोस्तों वीडियो पूरा देखना और स्किप नहीं करना, बहुत काम का वीडियो है। चलिए देखते हैं मेजरमेंट।
देखिए यहाँ पर हाफ इंच रखेंगे हम मार्जिन, जो एक्स्ट्रा रहेगा हमारा हुक और हाई की पट्टी के लिए। तो पहले इसे ही हम निशान लगा लेंगे यहाँ पर, ये देखिए इस प्रकार से। अभी यहाँ पर नीचे क्या करेंगे हम, एक निशान लगा लेंगे, ठीक है। और यहाँ पर देखिए ये आधा इंच क्या है आपको मालूम है ना, कमर की मार्जिन। अभी देखिए यहाँ पर रखेंगे हम, हमारे blouse की लेंथ कितनी है, 14 इंच, तो एक निशान यहाँ पर और हाफ इंच का निशान इस तरफ, यानी ऊपर लंबाई के लिए। और देखिए ये जो इसका शोल्डर स्लोप देंगे ना हम, ये देंगे 1 इंच और 1 पॉइंट। ये देखिए जो शोल्डर रहता है ना, उसका ये 15वां भाग रहता है लगभग। और यहाँ पर देखिए 15 का पांचवा हिस्सा आता है 3 इंच और 14.5 का पांचवा हिस्सा आता है 3 इंच में 1 पॉइंट कम। तो हम गले की जो चौड़ाई रखेंगे 3 इंच में रखेंगे 1 पॉइंट कम। और यहाँ देखिए कितना है हमारे पास शोल्डर, 14.5 इंच, तो 14.5 इंच पे एक मार्क लगाएंगे ऐसे। और यहाँ से देखिए हमको लगाना है 1.5 हेम्बर, जितना हम दबाव का देते हैं ना एक्स्ट्रा, उतना आगे आपको बढ़ा लेना है, ठीक है। अभी आप क्या करेंगे, आधा इंच और 1 पॉइंट अंदर एक मार्क लगाना है ऐसे सीधा। ये देखिए ये मैंने निशान लगा दिया है। सबसे पहले देखेंगे हमारा फ्रंट कितना इंच है, यहाँ पर लगाएंगे 10.75 पर निशान और इस निशान को आप ऐसे रख लीजिए। इस निशान को पूरा ऊपर ले आइए ऐसे। अब यहाँ पर देखिए कितने इंच आ रहा है अपने पास, यह आ रहा है मेरे पास, यहाँ से देखिए जो हमारा अंदर वाला साढ़े चौदह का निशान है ना, यहाँ से, ठीक है, यहाँ पर देखना है आपको कितना आ रहा है, सवा तीन इंच, पॉइंट सेवन फाइव यहाँ से कम कर देंगे तो ये कितना बचेगा मेरे पास, ये बचेगा मेरे पास सवा दो और एक पॉइंट, सवा दो और एक पॉइंट को मैं यहाँ पर रख लूँगा ऐसे। और हमारे पास आर्म होल कितना है, सेवनटीन पॉइंट फाइव जीरो, उसका हाफ कितना आएगा, पौने नौ इंच। ये देखिए यहाँ पर अभी पौने नौ पर एक निशान लगा लेंगे और यहाँ पर से देखिए ऐसे मार्क, ये दोनों का सेंटर आएगा जहाँ पर भी, वहाँ से ऐसे मार्क लगा लेंगे। इस फ्रेंच कर्व को थोड़ा नीचे रखेंगे और यहाँ पर ये हो गया। अब आप क्या करेंगे, यहाँ से ऐसे एक पॉइंट सीधा लगा लेंगे निशान। ये निशान आपका यहाँ तक जाना चाहिए, यहाँ पर नहीं, ठीक है, ध्यान रखेंगे कहाँ तक जाएगा, जहाँ हमारी मार्जिन खत्म हो रही है ना वहाँ तक, ठीक। अभी देखते हैं इसका आर्म होल कितना आ रहा है, सवा नौ इंच, ठीक है। तो सवा नौ इंच है तो ये अभी आधा इंच यहाँ से कम होगा। कहाँ से कम होगा, क्योंकि अपर चेस्ट हमारा एक इंच कम है फुल चेस्ट से, सही है ना। तो यहाँ पर कितना कम होगा, आधा इंच। लेकिन ये अभी कम क्यों नहीं कर रहे हैं, क्योंकि हम पहले बैक की कटिंग कर लेंगे और फिर आपको इसका बताएंगे कि फ्रंट के हिसाब से इसका निशान कैसे लगाना होगा। देखिए अभी मैं इसकी कटिंग करूंगा पहले बैक, और बैक कटिंग के बाद आपको बताऊंगा कि फ्रंट को कैसे कटिंग करते हैं, फ्रंट में कटोरी कैसे निकालेंगे, ये सभी चीज़ आपको आगे देखने को मिलेगी। तो वीडियो को पूरा अंत तक देखिए ऐसे। और यहाँ पर भी वही आधा इंच नीचे दबाव का एक्स्ट्रा ये निकाल दिया हमने, और यहाँ से रखेंगे चौदह इंच हमारी जो लंबाई है वो, और आधा इंच यहाँ पर क्या है दबाव का, तो ये हो गया मेरे पास पंद्रह इंच। ये देखिए ऐसे। अभी आपको क्या करना है, यहाँ पर कोई भी मार्जिन एक्स्ट्रा नहीं देना है, क्योंकि हम बैक बनाएंगे बंद वाला। फ्रंट में क्योंकि हुखाई है तो बैक में हुखाई नहीं है। तो कुल में यहाँ पर देख लेंगे कितना आ रहा है, ये पंद्रह इंच, यानी फोर्टीन प्लस वन। इस निशान को भी लगा लेंगे हम पहले, सवा नौ इंच है चाहिए अपने को यहाँ पर ऐसे, और डेढ़ इंच यहाँ पर से मार्जिन का, ठीक है, इतना।
तो इस निशान को थोड़ा सा ऐसे गहरा कर लीजिए, ठीक है। अभी इस फ्रंट को क्या करिए, यहाँ रखिए और इससे देखिए मिलाकर रख लीजिए इस लाइनिंग से लाइनिंग, और ये जो है ना एक्स्ट्रा इसको बाहर निकाल देंगे क्योंकि फ्रंट में हुक है, बैक में हुक नहीं है, ऐसे, ठीक है। अभी यहाँ पर क्या करना है आपको, ऐसे निशान को लगाना है। देखिए इसको जो पूरा गहरा कर लेंगे हम यहाँ से और इतना ऊपर। अभी देखिए यहाँ पर आपको आधा इंच बैक को बढ़ाना है, ठीक है। क्यों बढ़ाना है, काई के लिए बढ़ाना है, मैं आगे आपको बताने वाला हूँ। कितना बढ़ाएंगे आप, यहाँ पर आधा इंच बैक को बढ़ा लेंगे ऊपर, देखिए फ्रंट से ये रखा मैंने, यहाँ निशान लगाएंगे। और देखिए अब यहाँ पर ये तो मैंने बिल्कुल ऐसे मिला दिया है बरोबर। अभी इसको एकदम थोड़ा ऐसा आसानी से हाथ रख लेंगे और यहाँ देखिए जितना हमारे पास एक्स्ट्रा जा रहा है ना उसको थोड़ा सा ऐसे नीचे खींच लीजिए। ये देखिए ये जितना भी एक्स्ट्रा बन रहा है, ठीक है, ये इधर खींच लिया मैंने और यहाँ रख लिया। अब इसको थोड़ा सा जितना हमारे से एडजस्टमेंट होता है ना बस उतना, ऐसा नहीं कि बहुत खींचने के बाद आप फाड़ देंगे। और यहाँ लगाएंगे एक मार्क ऐसे, ठीक है। ये आ गया मेरे पास आर्म होल का नाप। और यहाँ पर देखिए एक मार्क लगाइए ऐसे, और यहाँ से देखिए वही आधा इंच और एक पॉइंट अंदर कर लीजिए निशान को। यहाँ देखिए ऐसे आधा इंच और एक पॉइंट, ठीक है, ये देखिए। और यहाँ से लगा दीजिए मार्क, इस मार्क को यहाँ पर मिला देंगे सेंटर से लगभग मिलाकर। और यहाँ पर भी देख लीजिए ऐसा रख लीजिए यूँ, और यहाँ पर भी अपन लोग ऐसे मिला देंगे। देखिए बिल्कुल यहाँ पर ऐसे मिला दीजिए, बरोबर आना चाहिए यहाँ से वहाँ तक, ठीक है। और ये हो जाएगा मेरा बैक का मार्क। अभी देखिए यहाँ पर बैक का मार्क हो गया है, ऐसे रख लेते हैं यहाँ पर। अब देखेंगे हम कमर, कमर कितनी है अपने पास, कमर है यहाँ पर हमारी थर्टी टू, थर्टी टू का वन फोर कितना आता है एट, एट पर निशान लगाएंगे। और यहाँ से देंगे आप डेढ़ इंच की मार्जिन, ऐसे ये डेढ़ इंच मार्जिन के लिए यहाँ पर रखेंगे आप, और डेढ़ इंच देंगे मार्जिन के लिए। ये देखिए इसको यहाँ पर मिला देंगे हम ऐसे, और इस निशान को मिलाएंगे यहाँ पर, ठीक है। ये कटिंग हो गया हमारा बैक। इसे कटिंग कर लेते हैं पहले।
ये देखिए हमारा बैक हो गया है कटिंग। ठीक, अब हमको क्या करना है, यहाँ से लगाएंगे मार्क। गला कितने इंच का है हमारा, टेन इंच का। ठीक है, आधा इंच बढ़ा देंगे जो कि शोल्डर में दबाव का होगा और नीचे भी थोड़ा बहुत दबाव में गला आ जाएगा। अब यहाँ पर देखिए ऐसे लगा लेंगे मार्क। ठीक, देखिए हमारा शोल्डर कितना हो गया है दबाव सहित, पौने आठ इंच। तो यहाँ पर कितना रखेंगे आप, रखेंगे पौने चार इंच। ये देखिए यहाँ पर, तो ऐसे निशान लगा लीजिए। एक निशान देखिए यहाँ से ऊपर से दो इंच सवा दो इंच पर रख लीजिए। यहाँ से देखिए यहाँ से यहाँ तक सवा दो इंच। इस निशान को यहाँ लाइए ऐसे। अभी देखिए इस निशान को कटिंग कर लीजिए, थोड़ा सा इसको छोड़ देना है यहाँ तक और यहाँ तक। ठीक है, बाकी कटिंग कर देंगे। ये देखिए ये हो गई कटिंग। अभी देखिए जैसे ही हम दस इंच गला, नौ इंच गला, आठ इंच गला बनाते हैं तो लगभग शोल्डर को हम कितना कम करते हैं, सवा दो इंच, दो इंच। ठीक है ना। तो हम क्या करेंगे इस पर, ये अच्छा हैवी चेस्ट ब्लाउज है यानी चालीस इंच का, तो यहाँ पर हमको कितना कम करना है, दो इंच। यहाँ से देखेंगे ऐसे तो ये कितना आ रहा है हमारे पास, ये आ रहा है एट इंच में वन पॉइंट कम। ठीक है, मतलब हमको कितना चाहिए यहाँ से, छः इंच में एक पॉइंट कम, ये चाहिए हमको शोल्डर। ठीक है, तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ऐसे रखेंगे यहाँ पर और एक ग्लो स्टिक ले लीजिए आप, ये दस रुपये का बाज़ार में मिल जाता है, हमेशा आपको ये काम आएगा अगर blouse cutting करना है तो। अब blouse cutting फर्मे के बिना नहीं होगी। ठीक है, और ये देखिए यहाँ पर ऐसे ले जाएंगे, बिल्कुल ध्यान से देखिए कहाँ जा रहा है हमारा मार्क, इसको देख लेंगे ऐसे मिलाकर। ये देखिए यहाँ से ऐसे ऐसे मिलाइए बरोबर से यहाँ तक, बस। ठीक है, मिल गया ये। ये मिल जाने के बाद आपको क्या करना है, चलिए उसे देखिए। इस भाग को इधर पलटाएंगे हल्का सा, ये ग्लो स्टिक को यहाँ पर से लगाएंगे ऐसे। ठीक है, ये लग गया। अब इसको क्या करना है, आपको यहाँ पलटाना है, जहाँ भी ये जा रहा है वहाँ रोक लीजिए ऐसे कर कर। ठीक है, और रोकने के बाद आपको आराम से इसे ऐसे प्रेस कर लेना है। ठीक है, कर लिया अपन ने। अब ये हो गया यहाँ पर फिक्स। ठीक है, ये आ गया हमारे पास एक इंच का डॉट। ठीक है, blouse में डॉट आपको एक्स्ट्रा नहीं देना है, यहाँ से निकाल लेना है। अभी यहाँ से देखेंगे हम, इसको कटिंग कर लेंगे पहले। ये देखिए, ये हो गई कटिंग। और ये मुझे कितना चाहिए था, सिक्स में एक पॉइंट कम। देखिए कितना आया है, सिक्स इंच में एक पॉइंट कम। अभी देखिए यहाँ पर हमारा डेढ़ हेम्बर दबाव का आ गया है। सवा दो इंच यहाँ पर हमको रखना है शोल्डर की चौड़ाई, और यहाँ पर भी दबाव का हमारा डेढ़ हेम्बर एक्स्ट्रा आ गया है। यानी यहाँ पर से आस्तीन दबेगी, यहाँ पर से गले की Piping दबेगी। यहाँ पर देखिए तीन इंच में एक सेंटीमीटर कम है, तो तीन इंच चौड़ा हमारे पास गला बचा हुआ है। अब यहाँ से देखेंगे कितना है हमारे पास गला, ये दस इंच का निशान, ऊपर तीन है तो नीचे साढ़े तीन रख लीजिए। और जिनको ज़्यादा चौड़ा गला नहीं पहनना है तो ऊपर तीन और नीचे भी तीन रख सकते हैं। ठीक है, तो मुझे यहाँ पर थोड़ा सा चौड़ा गला बनाना है तो मैं क्या करूँगा, नीचे साढ़े तीन रखूँगा ऐसे। अभी ये निशान हो गया हमारा। अब इसको देखिए यहाँ पर मिलाइए ऐसे, ये हो गया मेरा बैक कटिंग। ठीक है, आपको ये आइडिया अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब कर लेना। ये देखिए ये बैक कटिंग कंप्लीट। अब देखते हैं ये फ्रंट। पहले इस बैग को साइड में रख लेंगे। ये बैग हमारा कंप्लीट हो चुका है। इस पर कहीं भी आपको एक्स्ट्रा मार्जिन नहीं देना है। ठीक है, ध्यान रखेंगे कहीं भी एक्स्ट्रा मार्जिन नहीं देना है। यहाँ रखेंगे हम। ये देखिए अब निकालेंगे यहाँ पर बस्ट पॉइंट। जैसे चेस्ट हमारे पास कितना है, चेस्ट है थर्टी नाइन, थर्टी नाइन का वन फोर कितना आता है, नाइन पॉइंट सेवन फाइव। इस पर आपको क्या करना है, जैसे ही ये हमारे पास कितना आ जाता है, यहाँ पर से देखिए नाइन पॉइंट सेवन फाइव, इस पर बस आधा इंच आप प्लस कर दीजिए, ये हो जाएगा मेरे पास सवा दस इंच। तो सवा दस पर एक निशान लगाएंगे पहले ऐसे।
ये सवा दस, ठीक है। अब ये शोल्डर कितना है मेरे पास दबाव सहित सवा आठ, और बिना दबाव सहित कितना है देखिए ध्यान से, साढ़े पंद्रह, साढ़े पंद्रह का आधा आता है पौने आठ इंच, पौने आठ इंच है ये। देखिए ऐसे यहाँ पर रखेंगे ऐसे पौने आठ, जैसे यहाँ पौने आठ इंच है तो यहाँ पर भी रखकर इसको ऐसे डबल रख लेंगे यहाँ पर ऐसे कर कर, और एक निशान यहाँ आया, और इससे देखिए पाव इंच यानी two five point two five आगे बढ़ा लेंगे और इसको लगा देंगे एक मार्क। ये देखिए ऐसे, तो ये कितना हो गया हमारे पास, देखिए चार इंच, ठीक है। चार इंच मैंने रखा इसका बस्ट पॉइंट की चौड़ाई। और नीचे की तरफ करेंगे तो यहाँ कितना रखेंगे, साढ़े चार इंच। कटोरी ब्लाउज कटिंग कर रहे तो यहाँ पर साढ़े चार इंच रख लेंगे, जैसे चार यहाँ तो साढ़े चार यहाँ पर। इसको एक मार्क लगाऊंगा मैं पहले, यहाँ से देखिए ऐसे रखकर सीधा, ठीक है। यहाँ पर अगर ये चालीस साइज है तो सवा तीन इंच का यहाँ पर डॉट रख लेंगे सारी मार्जिन सहित, ठीक है। कितना रखा है मैंने, सवा तीन इंच। अभी जब ये चौड़ाई होगी तो कैसे डॉट और लंबा हो जाएगा सभी चीज़ आपको बताऊंगा। अभी देखिए ये हो गया मेरा, यहां से दोनों के बीच में एक निशान लगाएंगे डेढ़ इंच एक पॉइंट पर, ये रखा मैंने ऐसे। ध्यान रखिए निशान लगाना पड़ेंगे। ये जो नीचे है ये ज़्यादा निशान दिख रहा है आपको, अगली बार से मैं इसको एक निशान कर दूंगा और उसको रेगुलर कर दूंगा, ठीक है। अभी देखिए यहाँ पर देख लिया आपने, अब देखते हैं इसका यहाँ पर कितना था हमारे पास, टेन पॉइंट सेवन फाइव, ये है टेन पॉइंट सेवन फाइव। और यहाँ पर कितना रहेगा, यहाँ पर रहेगा मेरे पास टेन पॉइंट टू फाइव, यानी आधा इंच हमारा कम हो चुका है अपर चेस्ट। इन दोनों निशान को ऐसे सीधे लगा दीजिए, ये देखिए ऐसे आराम से स्केल को रख लीजिए, कोई जल्दी नहीं है, आराम से वीडियो देखिए, आराम से कटिंग बताई जाएगी। वीडियो कितनी देर का बनेगा उसका कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। ये देख लिया आपने। अब मैं इसको जो एक्स्ट्रा है ना इसको कटिंग कर देता हूँ पहले, ये देखिए ऐसे। और ये है मेरे पास साइड का कट। जब भी आप फ्रंट जोड़ेंगे ना डायरेक्ट आपको इससे जोड़ देना है। और कैसे जुड़ेगा ये अगला जो वीडियो बनेगा ना स्टिचिंग वाला, उस पर देख लीजिएगा कि इसी कटिंग से मैं कटिंग करके ब्लाउज की कैसे बताऊंगा और कैसे आपको सिलाई सिखाऊंगा। अभी देखते हैं यहाँ पर, यहाँ पर कितना आया मेरे पास, देखिए ये आधा इंच को छोड़ दीजिए और ये आ रहा है मेरे पास साढ़े ग्यारह इंच। यहाँ पर अगर देखेंगे तो ये आ रहा है पौने बारह इंच, तो अपन मान लेते हैं साढ़े ग्यारह इंच।
साढ़े ग्यारह में से आठ इंच छूटेगी हमारी कमर, ठीक है, यानी बत्तीस का वन फोर कितना आता है, आठ इंच। अब मेरे पास कितना बचता है, आठ, नौ, दस, ग्यारह, साढ़े ग्यारह, यानी मेरे पास ये बच रहा है साढ़े तीन इंच। तो मैं यहाँ पर रखूँगा ऐसे पौने दो इंच का एक निशान, पौने दो इंच का एक निशान, ये देखिए लगा दिया मैंने यहाँ पर, और इस निशान को यहाँ पर मिला देंगे। देखिए कई तरीके रहते हैं निशान को मिलाने के, लेकिन अपन क्या करेंगे अभी डायरेक्ट जो कटिंग कर रहे हैं ना उसी हिसाब से मिलाते हैं। यहाँ रखा मैंने ऐसे ये, और यहाँ पर, ठीक है, ऐसे भी मिला सकते हैं आप चाहो तो ऐसे घुमाकर थोड़ा सा राउंड लगा दीजिए, ये देखिए ऐसे। लेकिन क्या है, ये डायरेक्ट अपन जो सीधा मारते हैं ना ये भी चल जाता है, कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है इसके अंदर भी। लेकिन अगर किसी को प्रॉब्लम आती है तो आप ऐसे राउंड में भी निशान मार सकते हैं। अभी इसको हटा लीजिए, हटा लिया हमने। देखिए यहाँ पर और इस जगह पर ये तीनों निशान सीधे हैं ना अपने, ये भी सीधा है। अब इसको नापेंगे हम, इसका मेजरमेंट लेंगे यहाँ पर कितना आ रहा है, ये पौने चार इंच। हमने कितना रखा था यहाँ पर, सवा तीन इंच, ठीक है। और ये कितना आ गया यहाँ पर, पौने चार, यानी आधा इंच हमारा दबाव जो था एक्स्ट्रा आ गया कि नहीं आ गया, बरोबर आ जाएगा। और ये देखिए यहाँ पर भी ये आ गया पौने चार इंच इस जगह पर। अभी देखिए इसका अपन मार लेते हैं निशान, और इसमें कोई ज़्यादा सोचना नहीं है आपको कि अब इधर का निशान कहाँ लगाएंगे, इधर का निशान कहाँ लगाएंगे। आपके लिए बिल्कुल नई कटिंग में बहुत सारी सुविधा कर दी गई है, तो आप बड़े आराम से blouse की कटिंग सीख सकते हैं। देखिए यहाँ रखा मैंने ऐसे, दिख रहा आपको, ये जो मैंने सेंटर पॉइंट मारा था यहाँ से सीधे ऐसे मिला लीजिए, ठीक है। अगर अपन ऐसे लाते तो कहाँ आ रहा है, यहाँ पर। अब एक निशान यहाँ लीजिए, ये देखिए यहाँ पर, और यहाँ से सीधा इस जगह पर आ गया, बरोबर दिख रहा है आपको। लेकिन यहाँ क्या हुआ है, सीधा जब निशान मारेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा गड़बड़। तो हमको क्या करना है, यहाँ पर ऐसे लेना है फ्रेंच कर्व को इस प्रकार से, और यहाँ दिखा देंगे अपन ऐसे, ठीक है। और यहाँ मिलाएंगे ऐसे ऐसे। देखिए ये जो है ना ये गड़बड़ करता है। कई लोग आपने देखा होगा डायरेक्ट यहाँ से सीधा मार दो, यहाँ से सीधा मार दो, इस तरफ सीधा निशान चल जाता है और इस तरफ देखिए ऐसे राउंड करना पड़ता है, जब भी हमारे blouse में आती है सही फिनिशिंग, ठीक है। जब डॉट लगाएंगे तो यहाँ पर डॉट हमको कम भी नहीं पड़ेगा। अभी देखिए इसको क्या करना है अपने को, पहले इसको हटा लेते हैं यहाँ से।
अभी देखिए यहाँ से हमने पहले कितना रखा था, सवा दो इंच, यानी इस जगह पर। अब यहाँ पर भी एक मार्क लगा लेते हैं ऐसे, कितना आया मेरा, सवा दो इंच पर, ठीक है। इसको भी आप कट कर लीजिए, ये देखिए कट कर लिया। अभी आप देखिए इसको भी क्या करना है, बहुत आसान तरीका आपको बताया गया है। यहाँ पर से ऐसे रखेंगे आप और दो इंच पर एक निशान, और इधर मेजर करके देख लेंगे हम कि हमारा छः इंच में एक पॉइंट कम आ रहा है या नहीं। ये आ रहा है छः इंच में एक पॉइंट कम, देख लिया आपने। अब इसको क्या करना है, आपको हल्का सा यहाँ तक ऐसे मार्क कर लीजिए, कर लिया आपने। अब आप इस भाग को पलटा लीजिए ऐसे, इस ग्लो को लीजिए, यहाँ पर ऐसे चलाइए, सिर्फ एक ही कपड़े पर चलाना है, मतलब एक ही पुश्ते पर चलाना है। और इसको देखिए यहाँ रखेंगे अपन, और इसको भी क्या करना है आपको इसी प्रकार से, ये देखिए ये जो निशान दिख रहा है आपको, अब देखिए ध्यान देना है आपको कि यहाँ पर इसको नहीं मिलाना है, नहीं तो क्या हो जाएगा हमारा ये जो भाग है ना, ये जो एक्स्ट्रा, इसको भी यहाँ पर एक्स्ट्रा हमको चाहिए है, ध्यान रखना है ऐसे, बस ठीक है। ये हो गया, इसको ऐसे चिपका दीजिए और ये आ गई हमारी मार्किंग सीधी, ठीक है। ये देखिए, और ये देखिए एक्स्ट्रा हमारा आ गया है हुकाई पट्टी के लिए, इसको कटिंग कर लेंगे ऐसे, ठीक है। आपको बिल्कुल आइडिया समझ में आ गया है। अभी ये देखिए आप कि यहाँ पर देखिए ये आ गया मेरा टक्स, और यहाँ पर भी देखिए ये आ गया मेरा टक्स। पहला निशान यहाँ पर इस बैग को लेंगे हम और इसके बिल्कुल बरोबर, ये देखिए यहाँ रखा मैंने ऐसे और यहाँ पर, ठीक है, ये आ गया, ये निशान है। यहाँ से हमको साढ़े छः इंच गला चाहिए तो कितना रखना है, सात, आ गया सात पर, और यहाँ पर लगा देंगे एक मार्क। ये जो गला है इससे बिल्कुल सीधे रख लीजिए। अगर आपको गला सामने भी चौड़ा पहनना है और अच्छा ब्रॉड दिखने वाला पहनना है तो इसको थोड़ा ऐसे सीधा कर लेंगे, बिल्कुल इतना सुंदर गला आएगा और गारंटी है आपका शोल्डर कभी नहीं उतरेगा और गला भी कभी आपका नहीं उतरेगा। इस कटिंग को बिल्कुल आप बरोबर कर लीजिए। देखिए अब यहाँ पर मैं थोड़ा सा अंदर गला रखूंगा ऐसे, मतलब क्या है कि यहाँ पर ऊपर मेरा कितना इंच आया है दबाव सहित, साढ़े तीन में एक पॉइंट कम, और यहाँ देखिए नीचे साढ़े तीन में एक पॉइंट कम, यानी यहाँ पर जितना गला है नीचे भी गला उतना ही है। अब इसको लगा देंगे हम यहाँ पर एक मार्क। ये क्या हो गया, गोल गले का। आप चाहो तो कोई भी डिजाइन का गला यहाँ पर बना सकते हैं। अब देखेंगे हम इसका वन फोर। हमारी कटोरी कितनी चाहिए और साइड का भाग कितने इंच चाहिए, ठीक है। हमारा 8.75 चाहिए कमर, जो यहाँ पर आती है ना वो वाली, ध्यान रखेंगे कहाँ पर आती है, इस जगह पर आती है, वो कितनी आती है 8.75। इसको तीन भाग में बांट लेंगे। अभी देखिए यहाँ पर तीन भाग करने में परेशानी होगी तो 2.5 बढ़ा देंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास 9 इंच। 9 का तीसरा भाग कितना आता है, अब तो आसान हो गया ना। 9 का तीसरा भाग आता है यहाँ पर 3 इंच। यहाँ रखेंगे 3 इंच पर एक मार्क लगा लीजिए, यहाँ रखिए 3 इंच पर एक मार्क लगा लीजिए, ठीक है। अभी क्या करना है आपको, इस निशान को थोड़ा सा ऐसे कर लीजिए क्रॉस, हल्का सा, है ना, और यहाँ से मिलाइए ऐसे। अभी देखिए जहाँ से हमारा गले की गुलाई चल रही है ना, यहीं से कटती है कटोरी। अगर सही तरीका कटोरी का है तो यहीं से है, बाकी आप अगर गला छोटा बड़ा कुछ करना चाहते हैं तो इधर उधर कर सकते हैं, लेकिन अगर कटोरी की सही फिटिंग चाहिए तो यहीं से आपको कटिंग करना चाहिए। अभी बताऊंगा मैं आपको कि हुक और हाई की पट्टी की लंबाई कितनी चाहिए इस लंबाई के blouse में और इस गले के हिसाब से। देखिए आगे वीडियो पूरा देखिएगा, बहुत इंफॉर्मेशन वाला वीडियो है। देखिए ये हो गया, कटोरी आ गई अपनी, कोई टेंशन आया, एक इंच इधर बढ़ाना एक इंच उधर बढ़ाना, ये सब फालतू काम बंद, और ये डायरेक्ट काम आपको आज से सीखना है। ये देखिए ये हमने गला भी कटिंग कर दिया। आपको ना यहाँ एक्स्ट्रा मार्जिन देना है ना यहाँ एक्स्ट्रा मार्जिन देना है, टोटल मार्जिन इसी के अंदर है। बस आपको मार्जिन कहाँ देना है, इस जगह पर। ये भी हम क्यों देने लगाते हैं, क्योंकि ये जो आर्म होल की गुलाई है ना थोड़ी बिगड़ जाती है अगर अपन यहाँ पर भी मार्जिन एक साथ कटिंग कर देंगे तब, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सिर्फ एक्स्ट्रा मार्जिन देना है। अभी इसको कटिंग कर लेते हैं।
ऐसे हो गई। अभी इसको कपड़े पर रखकर कटिंग करना बताऊंगा अभी इसी वीडियो में। ये देखिए यहाँ पर रखेंगे ऐसे सीधा मिलाकर ऐसे। ये देखिए लाइनिंग पे लाइनिंग यहाँ पर देखेंगे और इस लाइनिंग पे ऐसे मिला लेंगे और यहाँ पर लगा लीजिए एक निशान ऐसे, इसको हटा देंगे। तो इसको लेंगे यहाँ पर, ये देखिए क्लियर, ये मैंने यहाँ पर रख दिया है। इससे मिलाकर सीधा इस भाग को हम रख लेंगे यहाँ पर ऐसे। ये क्लियर हो गया बिल्कुल इस जगह पर, ठीक है। थोड़ा सा ऐसे देखिए ये बाहर रख गए, ये देखिए इसको मिला देंगे यहाँ पर ऐसे। देखिए ध्यान रखिए, जब सामने का भाग मिलाएंगे तो हम ऐसे रखेंगे और बैक का भाग मिलाएंगे तो सीधा रखेंगे। ये रख लिया मैंने और यहाँ पर लगा देंगे एक मार्क, ठीक है, इस जगह पर ये आ गए दोनों निशान। अब यहाँ पर अपने को क्या करना है, ऐसे लगाना है एक मार्क। ये देखिए यहाँ से देखिए ये हो गई मेरी क्रॉस पट्टी की मार्किंग। ये देखिए ये हो गई हमारी क्रॉस पट्टी की मार्किंग, ठीक है। अब इसको हमको कटिंग करना है, कैसे करेंगे? अगर अपने पास कार्बन है तो बहुत आसान है इसको निशान लगाना, लेकिन कार्बन नहीं है तो फिर अपने को डायरेक्ट कैसे कटिंग करना है चलिए बताता हूँ। यहाँ पर देखेंगे हम इस जगह पर, देखिए यहाँ पर जॉइंट यही होगा ना, तो यहाँ पर देखिए कितना है 2.75, 2.75 है, तो यहाँ पर कितना रखेंगे हम 3.25, 3.50, ठीक है, यहाँ रख लिया। यहाँ पर कितना है हमारे पास 2 इंच, तो हमको यहाँ कितना रखना है पौने तीन यानी 2.75। यहाँ पर कितने इंच है ये, ये आ रहा है मेरा 3 इंच, तो यहाँ पर कितना चाहिए 3.75, ये लग गया मार्क। अभी देखिए यहाँ से डायरेक्ट ऐसे नाप लीजिए, ये देखिए ऐसे 10.5, यहाँ रखिए 10.5 इंच, और यहाँ से देखिए ऐसे एक सीधा मार्क, और इस मार्क को देखिए यहाँ पर लाइए ऐसे, और यहाँ से देखिए इस तरफ ऐसे करेंगे हम थोड़ा सा घुमाकर, और ये देखिए ये हो गई हमारी क्रॉस पट्टी की भी कटिंग। थोड़ा सा राउंड को मिला लीजिए, ऐसे और इस जगह, ठीक है। ये गया हमारा राउंड बाहर। अब देखेंगे यहाँ पर इसको रखकर कि हमारी हुक की पट्टी कितने इंच आ रही है। ऐसे हटा दीजिए, यहाँ रखिए, इसको मिला लीजिए इस तरह से। जैसे ही ये हमारा मिल जाता है तो यहाँ पर आ जाती है हमारी हुक की पट्टी कितने इंच की है। ये कितनी आ रही है देखिए, ये दबाव सहित आठ इंच की, ठीक है। मतलब ये तैयार कितनी आएगी, साढ़े सात इंच की। साढ़े सात इंच ये हो गया तैयार वाला, और साढ़े छः इंच रहेगा हमारा नेक। तो दोनों मिलाएंगे तो कितना हो जाएगा, फोर्टीन इंच। तो ये रहता है हुकाई और पट्टी का निकालने का तरीका। तो ये रहता है हुक और हाई की पट्टी निकालने का तरीका कि हमारी हुक और हाई की पट्टी कितने इंच चाहिए, हमको क्रॉस पट्टी कितने इंच चाहिए, सभी चीज़ एक मेजरमेंट से निकल जाती है। तो इस पर बिल्कुल बेफिक्र होकर कटिंग कर सकते हैं। इसको कपड़े पर कैसे कटिंग करेंगे वो बताने वाला हूँ। उससे पहले आपको इसकी आस्तीन की भी कटिंग बता देता हूँ। यहाँ पर देखेंगे ऐसे एक मार्क लगाएंगे ऐसे, ठीक है। यहाँ पर रखेंगे, आस्तीन की लंबाई कितनी है, साढ़े आठ इंच, तो इसको रख लेंगे नौ इंच पर। ज़्यादा टेंशन वाली नहीं, बड़े आराम वाली आपको कटिंग बताने वाला हूँ। यहाँ पर रखेंगे इलेवन इंच ऐसे। अब यहाँ से देखेंगे हम एक निशान लगा लेते हैं साढ़े तीन इंच पर, ठीक है। ये देखिए साढ़े तीन इंच, ठीक है। अब ये जो निशान है ऊपर वाला, इसको भी तैयार कर लेंगे ऐसे। ज़्यादा टेंशन वाली नहीं बताऊंगा आपको, बड़े आराम वाली कटिंग बताऊंगा। देखिए यहाँ पर रखेंगे ऐसे, ये कितना है मेरे पास, साढ़े सत्रह इंच। ये कितना है मेरे पास, पौने नौ इंच। इसका डबल कितना होगा, साढ़े सत्रह इंच। इसको ऐसे घुमाएंगे टेप को हल्का सा यहाँ पर, और यहाँ निशान लगा लेंगे ऐसे, और इस टेप को ले जाएंगे इस जगह पर ऐसे घुमाकर, यानी यहाँ पर। अब ये कितना आया अपने पास, साढ़े सात इंच, ठीक है। और इसको देखिए यहाँ पर से ऐसे मिलाएंगे अपन तो कितना आएगा, सवा इंच का गैप। तो यहाँ पर ऐसे रख लेंगे ऐसे, और देखिए यहाँ से एक निशान लगा लीजिए लगे तो ऐसे, और इस भाग को है ना ऐसे मिला लीजिए। ये हो जाएगी हमारी आर्म होल की गोलाई।
ये देखिए, ये हो गई। अब जो फ्रंट की ड्राइंग है वो कहाँ है आपको दिख रही है, ऐसे घुमाएंगे और ये जो फ्रंट की ड्राइंग है इसको भी हम कटिंग कर लेंगे ऐसे, ठीक। अब इसको यहाँ पर मिला देंगे। और अगर आपको लगता है कि यहाँ पर आर्म होल में थोड़ा फुलान आ सकता है तो आप यहाँ से सवा इंच, देखिए कहाँ से, यहाँ से सवा इंच या डेढ़ इंच, डेढ़ इंच कर लीजिए और इस निशान को थोड़ा सा ऐसा सीधा रख लीजिए ऐसे, और यहाँ से दे दीजिए इसको ऐसा राउंड। देखिए कैसे हल्का सा ऐसा राउंड करके मिला दीजिए। और इसको भी देखिए ऐसे कटिंग कर सकते हैं अपन घुमाकर इस प्रकार से। अगर लंबी आस्तीन में यहाँ झोल आता है तो, नहीं तो ये जो सीधा निशान है इससे आप जोड़ दीजिए, बरोबर आस्तीन आ जाएगी आपकी। ये रखिए और ये हो गई मेरी आस्तीन की कटिंग। अभी देखते हैं यहाँ पर हल्का सा ऊपर बाहर जा रहा है, ठीक है, और यहाँ पर हल्का सा अंदर करना है ऐसे। बस ये हो गई हमारी आस्तीन की कटिंग। अब मैं आपको इसको कपड़े पर रखकर जमाना सिखाता हूँ कैसे जमाएंगे। ये देखिए ऐसे रख लेंगे कपड़े को, बंद भाग अपनी तरफ और खुला भाग बाहर की तरफ। ये है हमारे पास अस्तर। अब देखते हैं ये है हमारे पास फर्मा। इस फर्मे को आप पहले पूरा जमा लीजिए और कटिंग कर लीजिए। पहले देखिए यहाँ पर मैं क्या बिछा रहा हूँ, यहाँ पर बैक को लगा रहा हूँ ऐसे कर कर। अब देखिए यहाँ पर आपको कहीं भी एक्स्ट्रा मार्जिन नहीं देना है। तो देखिए ये है हमारे डॉट का निशान और ये भी, और यहाँ पर हमारा डॉट हो जाएगा ख़त्म, ठीक है। इस निशान को हम स्केल से उठा लेंगे, यहाँ पर ज़रूरत ही नहीं है, तो इसका निशान हो जाता है हमारा कंप्लीट। ये हो गया हमारा बैक का ड्राइंग। दोस्तों इसी प्रकार से बैक की ड्राइंग कर लीजिए। और ये जो फर्मे रहेंगे ना, ये बहुत काम में आने वाले हैं। एक बार बना लीजिए, हमेशा इसी प्रकार से अपना blouse cutting कर सकते हैं आप। ये देखिए यहाँ रखेंगे ऐसे, ये जगह फिक्स रहती है, ठीक है ना। लेकिन अब अपने को कहाँ देना है एक्स्ट्रा मार्जिन, याद है ना आपको, मैंने बताया था इस जगह पर, यहाँ पर आपको देना है एक्स्ट्रा मार्जिन। अगर आप आधा इंच दबाते हैं तो आधा इंच बढ़ा लेना, अगर आप पाव इंच दबाते हैं तो पाव इंच बढ़ा लेना। ऐसे रख लेंगे यहाँ पर, ये देखिए ऐसे। आप अस्तर में भी कपड़े की कटिंग करेंगे तो आस्तीन खड़े कपड़े में काटेंगे, कभी भी आस्तीन आड़े कपड़े में नहीं बनाना चाहिए, सिर्फ सिर्फ खड़े कपड़े में बनाना चाहिए। यह हो गई हमारी आस्तीन की भी ड्राइंग। यहाँ रखेंगे देखिए ऐसे, ये हो गई पूरी उरेब। तो मैं यहाँ पर ले आता हूँ इसको, क्योंकि कपड़ा जितना भी है अपने पास एक्स्ट्रा बचना चाहिए। हो गया अपना निशान कंप्लीट यहाँ पर भी। और कहाँ देना है आपको एक्स्ट्रा मार्जिन, यहाँ पर आधा इंच की, डेढ़ हेम्बर की, आप जितना दबाव देते हैं उतना, ठीक है। ये हो गई मेरी कटोरी की भी ड्राइंग।
दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो इसे लाइक कर देना, चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब कर लेना। और दोस्तों इसी प्रकार के बेहतरीन वीडियो आने वाले हैं लगातार कुछ दिनों तक, तो आप चैनल के साथ बने रहिए और कंटिन्यू पूरा वीडियो वॉच करिए, आपको बहुत सारी जानकारी मिलने वाली है। दोस्तों मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thanks for watching.